स्वागत और नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो swachhtasurvekshan2021 के पुरस्कार राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी द्वारा आज घोषित कर दिए गए हैं, उसी को हम देखेंगे। swachhsurvekshan2021 में पुरस्कार प्रत्येक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। ये वीडियो अंत तक देखिएगा। This is me Kumar Pankaj और स्वागत करता हूं आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल cracknow पर। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसके बारे में। क्वेश्चन बन जाता है कि कौन इसको जारी करता है, तो आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय यानी ministry of house and urban affairs द्वारा इसको जारी किया जाता है। अमृत महोत्सव को आयोजन किया जाता है और उसी के तहत ये पुरस्कारों का वितरण किया जाता है। इस बार की अगर बात करें स्वच्छ सर्वेक्षण की, तो 4320 शहर और नगरों को इसमें शामिल किया गया है। जब ये शुरू किया गया था 2016 में तो सिर्फ 73 शहरों को शामिल किया गया था। तो देखिए कितना ज़्यादा इसने विस्तार किया है। तो 4320 शहर और नगरों को, ठीक है, ये 4320 सिर्फ शहर नहीं है, शहर और नगर दोनों है, ये ध्यान रखना है, को शामिल किया गया। और कोविंद जी द्वारा जो राष्ट्रपति हैं हमारे, 342 शहरों को सम्मानित किया गया है। ये आंकड़ा याद रखना है, जो हाईलाइटेड है या रेड कलर में उसको ध्यान दीजिएगा। एक महत्वपूर्ण फैक्ट है जो इंपॉर्टेंट है, ऑब्वियसली क्वेश्चन यहीं से बनता है। इंदौर जो है मध्य प्रदेश का शहर, लगातार पांचवी बार भारत का सबसे स्वच्छ शहर यानी cleanestcity बना है। पांचवी बार पंचा ठोका है इसने, पांचवी बार इंदौर मध्य प्रदेश ने। तो ध्यान रखिएगा, लगातार ये तो रट गया है, 5 साल से लगातार इसको मिल रहा है, 2016 से ही इंदौर को, ठीक है। अगला सफाई मित्र चैलेंज कैटेगरी, ये भी ध्यान रखना है। सफाई मित्र चैलेंज की जो श्रेणी है उसमें भी पुरस्कार मिला है इंदौर मध्य प्रदेश को। तो इंदौर मध्य प्रदेश cleanestcity और सफाई मित्र चैलेंज में भी पुरस्कार मिला है इंदौर मध्य प्रदेश को। ये दोनों बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। अब देख लेते हैं टॉप 5 cleanestcity, यानी 5 जो शीर्ष सिटी हैं क्लीन स्वच्छ 5 शहर। तो इंदौर पहले पे है, सूरत दूसरे पे, विजयवाड़ा तीसरे पे, नवी मुंबई चौथे पे और पुणे पांचवें पे। तो एक बार फिर से मेरे साथ रिपीट करिए, इंदौर, सूरत, विजयवाड़ा, नवी पुणे, ठीक है। इंदौर, सूरत, विजयवाड़ा, नवी पुणे, ऐसे करके याद रखिए, दो बार बोल लेंगे याद हो जाएगा। इंदौर है मध्य प्रदेश, सूरत है गुजरात, विजयवाड़ा है आंध्र प्रदेश, नवी मुंबई महाराष्ट्र और पुणे भी महाराष्ट्र। तो ये 5 आपको याद रखने हैं, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये पांचों आपको याद रखने हैं, महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन बनेगा टॉप 3 से ही। एक महत्वपूर्ण जो बात है cleanestcity के अलावा कि क्लीनेस्ट स्टेट, तो छत्तीसगढ़ को भारत का सबसे स्वच्छ राज्य घोषित किया गया है। ये बहुत अच्छी और गर्व की बात है छत्तीसगढ़ राज्य के लिए कि उसको भारत का सबसे स्वच्छ राज्य घोषित किया गया है। cleanestcity है इंदौर।
और क्लीनेस्ट स्टेट है छत्तीसगढ़। तो ये बात याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश वालों के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। वाराणसी को सबसे स्वच्छ गंगा शहर, आपको पता है वाराणसी गंगा के किनारे बसा हुआ शहर है, तो इसको सबसे स्वच्छ गंगा शहर का खिताब मिला है। दूसरी बार ऐसा हुआ है, पहली बार नहीं है ये। तो वाराणसी को सबसे स्वच्छ गंगा शहर का खिताब मिला है। वाराणसी की अगर रैंक देखें देश में, तो देश में इसकी रैंक 30वीं है और उत्तर प्रदेश में इसकी रैंक 7वीं है। लेकिन क्योंकि ये गंगा के किनारे है तो सबसे स्वच्छ गंगा शहर की एक कैटेगरी में इसको पहला पुरस्कार मिला है, तो ये आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश की आप रैंक देखना चाहें तो लखनऊ को 12वां, गाजियाबाद को 18वां, ठीक है। ये टॉप 20 के क्वेश्चंस बनते हैं, तो लखनऊ 12 और गाजियाबाद 18 को आपको याद रखना है। वाराणसी को इसलिए याद रख लेना है क्योंकि वाराणसी को मिला है स्वच्छ गंगा शहर का, तो कंफ्यूज ना होइएगा। 30वीं रैंक है देश में, 7वीं रैंक है उत्तर प्रदेश में। अब आप कहेंगे पहले दो तो लखनऊ गाजियाबाद हो गए, आपने 7वां बता दिया वाराणसी, तो बीच वाला भी बता दो, तो मैंने बीच वालों को रख लिया, हालांकि क्वेश्चन यहाँ से बनेगा नहीं। कानपुर 21वां, आगरा 24, प्रयागराज 26, मेरठ को 27। तो लखनऊ गाजियाबाद हो गया। उत्तर प्रदेश की मैं सिर्फ देखें तो लखनऊ का पहला हो गया, गाजियाबाद का दूसरा, कानपुर तीसरा, आगरा चौथा, और आपका प्रयागराज पांचवा हो गया, मेरठ छठवां हो गया और वाराणसी सातवां हो गया, ठीक है। लखनऊ पहला, गाजियाबाद दूसरा और कानपुर तीसरा। तो ये याद रखिएगा, वारा उत्तर प्रदेश के टॉप 30 में 7 हैं, जबकि टॉप 10 में कोई भी नहीं है और टॉप 20 में 2 हैं, लखनऊ और गाजियाबाद, ठीक है। ये उत्तर प्रदेश से याद रखिएगा, वाराणसी को स्वच्छ गंगा शहर के लिए मिला है। अब हम एक महत्वपूर्ण चीज देख लेते हैं, प्रेरक दाउर सम्मान की बात की गई थी कि ये सम्मान मिलेगा। 5 उपश्रेणियां हैं प्रेरक दाउर सम्मान की। मैं इसको इसलिए डिस्कस कर रहा हूं, हो सकता है क्वेश्चन टफ बनाना हो तो 5 अतिरिक्त जो उपश्रेणियां हैं इनका नाम भी पूछ सकता है। तो दिव्या यानी प्लेटिनम श्रेणी, अनुपम बोले तो स्वर्ण, उज्जवल बोले तो रजत, उदित बोले तो कांस्य और आरोही बोले तो आकांक्षी यानी एस्पिरेशनल। तो एस्पिरेशन है ये, इसको याद रखना है आपको पांचों को। फिर से एक बार देख लीजिए, दिव्या, अनुपम, उज्जवल, उदित और आरोही। इनको नाम से भी आप याद रखते हैं, दिव्या लड़की के नाम अनुपम, उज्जवल, उदित और आरोही। तो 5 लोग हैं, दिव्या, अनुपम, उज्जवल, उदित और आरोही। इनको इंग्लिश में देख लीजिए, प्लेटिनम, गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज और एस्पिरेशन, यानी प्लेटिनम, स्वर्ण, रजत, कांस्य और आकांक्षी। प्रत्येक श्रेणी में शीर्ष 3 शहरों को मान्यता दी जाएगी जो प्रेरक दाउर सम्मान के लिए पात्र होंगे। ऐसी बात इन्होंने इस कैटेगरी में कही गई थी। अब ये देख क्यों रहे हैं, क्योंकि जो प्लेटिनम यानी दिव्या वाली जो श्रेणी है, यहाँ से एक बार फिर से देख लीजिए, ये जो दिव्या वाली प्लेटिनम श्रेणी है इसमें पुरस्कारों की घोषणा की गई है। इसमें स्टेट को देखें तो मध्य प्रदेश का है इंदौर, ठीक है, गुजरात का है सूरत, दिल्ली का है सेंट्रल दिल्ली, ठीक है, सेंट्रल दिल्ली है इसमें, महाराष्ट्र में थाने है और आंध्र प्रदेश में चित्तौर है, ठीक है। तो ये याद रखना आपने, ये चित्तूर है, चित्तौर नहीं है, ये चित्तूर है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, चित्तूर।
हाँ, तो अब ये किस प्लेटिनम दिव्या श्रेणी में है, इन्हीं के बारे में बात की गई है। हालांकि ये आपको कोई भी नहीं बताने वाला, मैंने बड़ा ढूंढ के इसको निकाला है। तो याद रखना, स्टेट मध्य प्रदेश, इंदौर, गुजरात का है सूरत, ये तो वही है, पहले दो उधर भी हैं ये। दिल्ली में सेंट्रल दिल्ली है, केंद्रीय दिल्ली, महाराष्ट्र में थाने है और आंध्र प्रदेश में चित्तूर है, ठीक है। ये याद रखना है आपको प्लेटिनम श्रेणी में। अगर आप देखना चाहें टॉप टेन, तो टॉप फाइव मैंने आपको बता दिए, इंदौर, सूरत, विजयवाड़ा, नवी मुंबई और पुणे है। उसके बाद छठवें पे रायपुर है, सातवें पे भोपाल, आठवें पे वडोदरा, नौवें पे विशाखापत्तनम और दसवें पे अहमदाबाद। ये इनके स्कोर यहाँ पे दिए गए हैं। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, वहाँ से आप अगर कुछ डीप पढ़ना चाहे देख लीजिएगा, हालांकि कोई मतलब है नहीं। अगले टेन भी हैं, तो राजकोट ग्यारहवें पे है और उत्तर प्रदेश का ये लखनऊ बारहवें पे, फिर उसके बाद ग्रेटर हैदराबाद है, थाने है, ग्वालियर है, चंडीगढ़ है, नासिक है, अठारहवें पे गाजियाबाद है, फिर पिंपरी छिंदवाड़ है और जबलपुर है मध्य प्रदेश का बीसवें पे, ठीक है। तो ये रैंक है, स्कोर भी दिए गए हैं। टॉप ट्वेंटी देखने का कोई मतलब नहीं है। यूपी के किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो बारहवीं रैंक लखनऊ की याद रखिएगा और अठारहवीं रैंक गाजियाबाद की याद रखिएगा, ठीक है। तो लखनऊ और गाजियाबाद को आप देख सकते हैं। बिहार वालों नाराज मत होना, बिहार टॉप ट्वेंटी में कहीं भी नहीं है तो क्वेश्चन बनेगा नहीं, इसलिए बिहार को मैंने रखा नहीं है, ठीक है। आ, कैसा लगा वीडियो ज़रूर मुझे बताइएगा, पसंद आया हो तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। बताइए मुझे आ, कि और क्या बनाऊं मैं आपके लिए video. All the best for your exam. दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करा करो दोस्तों। आ, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you so much. जय हिंद।